नमिश्गार, एश्पीरेश्ट वंटिफोर में आपका फिर से स्वावित करती हूँ ग्राम बंचायत बगारा में सरपंचे बने सुरेश दांगी ग्रामिनों ने किया सम्मान 25 जून को हुए मतदान ने 245 वोट से जीत हांसिल गी इस तर ये पंचायत का प्रथम चरण राजगर्चिली की ब्यावरा तहसील में 25 जून को संपन्न हो गया है इधर ब्यावरा ब्लोग के तहताने वाली ग्राम पंचायत पगारा के वसूली पटेल रामेश्पर दांगी के छोटे भाई सुरेज दांगी ने भी इस पंचायत चुनाओं में अपनी उमिदवारी दिखाई थी बताया जा रहा है कि इस पगारा पंचायत में तीन गाउं आते हैं जिसमें से पगारा के 77 ग्राम पगारी और नलखेडा गाउं भी शामिल है जिसमें से सुरेज दांगी 245 वोट से निर्वाचीत हुए बता दें कि सुरेज दांगी विगद्दो कारेकाल से इस पंचायत में उप सरपंच के पत पर थे जिन्होंने पत पर रहते हुए तीनों गाउं में अनेक कारी करवाए हैं और जनकर्लियान कारी ओजनाओं का लाप गुरामिनों को दिलाया है इधर नम निर्वाचीत सरपंच सुरेज दांगी का तीनों गाउं के मतदाताओ द्वारा घर-घर साफा बांद कर स्वावत सम्मान किया जा रहा है बनावरते होकम प्रजपती की हांस रिपोर्ट देखे मेरा नाम सुरेज कुमार दांगी है और मैं ग्राम पगारा का रहने वाला हूँ मेरे ग्राम पंचायत में तीन गाउं जूड़े हुए हैं ग्राम पगारी ग्राम नलखेडा और तीनो गाउं के मद्धाताओं ने अपनी अच्ची सोच बना कर एक अच्छा इमानदार व्यक्ती उन्होंने इस पंचाद में चुना है और बिल्कुल मैं उनके साथ इमानदारी पर खरा उत्रूँगा और खरा इमानदारी पर काम करूँगा जन हित में काम करूँगा और जन हित कारियों को लेकर सबसे सूज भूज लेकर और अच्छे कारियों के और कदम बढ़ाऊं जिसा है आप जे पंचाद समा लेंगे, इससे पहला काम क्या रहेंगा आपका? देखिए मैं सबसे पहले जो पंचाद जब मेरे पास पत ब्राप्त होगा, जब मैं बुस्पत को गुरंट करूँगा, उस समय मैं इस पंचाद की माता यों पिता के समान जो बुजूर गहें, उनकी सबसे पहले पेंशन योजनाओं में उनकी एक आर्थ है।